हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल शाह टैक में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज मैं लेकर आया हूँ आपके सामने लेनोबो का अन्बॉक्सिंग लैप्टॉप और यह अंडर 30,000 के आराउंड में आपको बड़े आराम से मिल जाएगा वीडियो को एंड तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को मेरे सब्सक्राइब कीजिएगा और बैल आइकन दवाना ना भूले तो गाइज लिनोगा 15, Laptop FV 15, Intel Processor, Intel Processor, CDC Celeron Dual Core inside also Intel, CDC Processor inside also 4GB RAM, there is 4GB RAM inside also DDR4 RAM and 1TB SGD also inside and window 10 license genuine, there is a market price for you, market में बड़े आराम से 49,000 या 30,000 के approximately मिल जाएगा यहां देख सकते हैं कंपनी ने प्राइज मेंशन किया 45,000 सम्थिंग रूपीज 45,000 225 रूपीज और जुलाई महीने का ही अपर 2021 का, so guys बड़े आराम से latest model है, नया model है और यह आपको dual core के साथ मिलता है 4GB RAM, 1TB hard drive and window 10, so guys बड़े आराम से आप purchase करते हैं, under 30 के अंदर में, price 30 के अंदर में मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर Intel का processor है and 4020 1.1 GHz से लेकर के, 2.8 GHz Turbo Boost तक जाएगा, बलके 3.0 अब तक जाता है, 4GB RAM है, इसमें DDR4 RAM है, 1TB HDD है और guys इसमें हम SSD भी लगा सकते हैं, integrated इसमें GPU दिया है, Intel का Full HD डिस्प्लेय मिलता है guys, इसमें Full HD 1920 x 1080, 2-cell battery है guys, जोके battery backup हमें बड़े अराम से, 6-7 hours मिल जाता है, और guys, window 10 license दिया है, single language and color की बात करूं तो iron gray color है, color भी बहुत ही जबर्दस है, beautiful look है, laptop का, बहुत अच्छा है लेड़ों V15, V15 के नाम से जाना जाता है laptop, और MTM number कहेंगे A2C30057IH, जी हाँ, A2C30057IH, so guys बड़े अराम से ही आपको 30,000 के अंदर में laptop market में बड़े असानी से मिल जाएगा, online भी available हैगी guys, so guys चलिए हम इसको unbox करते हैं, दिमांड थी लोगों की, अंडर 30 के अंदर में को भी laptop कभी आप unboxing कीजे, तो guys मैं आपके सामने लेके आया हूँ, अंडर 30 laptop, so guys चलिए, यह unbox हो गया है, और इसके features function के बारे में जान लेते हैं, laptop का looks जान लेते हैं, perform क्या है, यह जान लेते हैं, use क्या है, यह जान लेते हैं, so guys laptop मेरे हाथ में आ चुका है, unbox हो चुका है, guys यहाँ देख सकते हैं, company ने कुछ user guides दिया है इसका, यहाँ पर मिल जाता है हमें एक charger, 45 watts का यह charger है, with adapter charger कहेंगे, with power cable के साथ है, Lenovo by manufactured, Lenovo का अपना खुद का manufactured किया हुआ charger है, 45 watts का यह 45 watts का charger मिल जाता है, guys हमें यहाँ पर, अब मैं laptop के बारे हम बाता दूँ, तो guys यह बड़ा, एक अच्छा laptop है, जादे heavy duty नहीं है, जादे heavy perform नहीं करेंगे, लेकिन आपका पढ़ाई से related, और official purpose related, net surfing related, बिल अगरा, accounts वेरा, यह सब, each and everything is, can do it in this laptop, आपका पढ़ाई का online का, सारा online का study होगा, बड़े अराम से होगा, अगर आप shopkeeper हैं, तो आपका shopkeeper का खाम बड़े अराम से होगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पर 15.6 laptop दिखा रहा हूँ, और यहाँ पर company दिया है, set of guide, instruction दिया है, safety, देख सकते हैं guys, set of guide हैं यह, तो यहाँ पर आपको यह laptop जो है, Intel dual core processor, cellulon dual core processor 4GB RAM अपग्रेड कर सकते हैं, इसमें RAM भी अराम से आप 1GB, NVMe, M.2 SSD भी लगा सकते हैं बड़े अराम से, अगर NVMe नहीं तो M.2 बड़े अराम से लग जाएगा, वैसे Lenovo के जितने भी laptop होते हैं, उसमें NVMe ही लगता है SSD, और HDD इसमें कंपनी ने दिया है, SSD नहीं दिया है, यहाँ पत्रोला सा निराश किया है कंपनी ने, लेकिन 30 के बजट में यही laptop आता है, वाओ, कितना प्यारा look देख सकते हैं, यहाँ पर, iron gray color है, यह काफी अच्छा fine finishing के साथ है, side में मिल जाती है मैं guys, इसमें Lenovo की grinding, चली guys, मैं इसका, अब और बाकी port features and function के बारे मैं बताता हूँ, जैसे company ने, इसमें external हमें क्या-क्या port provide किये है, so guys, देख सकते हैं, fine finishing के साथ है, thin and light है काफी, USB हमें मिलता है, यहाँ पर 3.0, दो USB मिलते हैं, 3.0, एक मिलता है, 2.0, और HDMI port मिलता है, and charging port मिल जाता है guys, यहाँ पर हमें, एक charging port है, और HDMI 3.0, USB, और यहाँ पर दूसरी साइड में हम कहेंगे, तो हमें मिलता है, microSD guard और 3.5 mm sound jack, guys, मेरा तोड़ा गलक का, फिटाम से खराब है, इसलिए मुझे दिक्कत होता है, so guys, यहाँ पर मिलता है, हमें, microSD big and 3.5 sound jack, और लैप्टोप के पैनल के नीचे की बात क cooling area, two wind मिल जाते हैं, हमें, दो air system मिलते हैं, हवा के साथ, और काफी cooling system, यहाँ पर देख सकते हैं, Lenovo का branding, sorry, माफ कीजेगा, window 10 का branding मिल जाता है, यहाँ पर, और Lenovo का model description मिल जाता है, guys, so guys, चारों तरफ हमें मिलता है, rubber का gripping, जिससे के laptop हमारा slip ना हो, शिशे पे, टेबल पे कहीं पर भी, और laptop के panel लीछे मिलते हैं, हमें left and right side में speaker, और laptop के back panel मिलता है, हमें फिर से एक wind, यानि के हवा के लिए, cooling के लिए, so guys, चलिए laptop का flap पर करते हैं, guys, अगर वीडियो पसंद आए, तो like बनता है, subscribe बनता है, और hit करना है, यानि के bell icon दवाना बनता है, यहाँ पर table है, okay, और right side में मिलता है, हमें Lenovo का branding, यहाँ पर उपर में मिलता है, हमें camera मिलता है, HD camera है, 1.3 VGA camera गया लाता है, लेकिन quality HD रखता है, और एक mic के साथ रखता है, और narrow bezel की बात करों, तो guys, हमें मिलता है, यहाँ पर narrow bezel display मिलता है, so guys, कुल मिला के laptop बेल्कुल ठीक ठाक है, ब इंच नहीं जूपता है, और guys, battery backup की बात करों, तो यहाँ पर 6 to 7 hours battery backup company बोलता है, लेकिन near about 5 to 4 hours बहुत आराम से मिलेगा, so guys, देख सकते हैं, laptop बिल्कुल अच्छा दिग रहा है, और hinge का कमी problem नहीं आएगा, इसमें क्यूंकिक्श का कमी problem नहीं आएगा, इसमें क्यूंके 170 SSD भी हम लगा सकते हैं, guys, guys, यहीं एक तरीके से billing purpose से और online study के purpose से बहुत ही ठीठा laptop है, बहुत अच्छा है, यानि कि कम पैसों है, जो laptop मिल रहा है हमें market में, बस यहीं मिल पाएगा अभी, so guys, आप इसको buying करें, enjoy करें, क्योंकि laptop बहुत अच्छा है, कोई जादे ऐसा hidden नही बहुत चलेगा, 4G भी RAM है, RAM बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन SSD कभी भी इसमें बढ़ा सकते है, guys, क्योंकि आज passion है SSD का, company इसमें HDD दे रहा है, just like a store का का काम करेगा, लेकिन boot in में थोड़ा सा slow चलता है, boot करने के लिए हमें SSD की जरूरत पढ़ती ही है, लेकिन never mind कोई इतना slow भी नहीं है कि हमारा कोई काम नहीं हो सकता, guys, आपका सारा काम होगा इसमें, पढ़ाई online होगा, business online होगा, business का कोई भी work रहेगा, वो भी सारा होगा, online, offline, दोनों ही होगा, लेकिन heavy game नहीं चल सकता इसमें, normal game चलेंगे ही चलेंगे, जो normal laptop पे चलते हैं, so guys, laptop क के बारे में कोई भी और feedback चाहिए, आप मेरे को message कर सकते हैं, और मेरे description में उसको check-in कर सकते हैं, उसमें सारी information मिलेगे, so guys, मैं आपके लिए हर रोज नए वीडियो लेके आता हूँ, update रखता हूँ आपको new information, new technology के साथ, सभी तरीके की information technology मेरेगी मेरे साइट पे, शहाट आपके लिए नएने laptop लेके आता हूँगा, so guys, thank you, thank you very much, आपने मेरा वीडियो एने तक देगा, इसके लिए एक बार बहुत-बहुत शुक्रिया आपका, thank you very much guys, thank you